किसान के हजारों रुपे सिर्फ बीज पर खर्च हो जाते हैं। बीजों की बढ़ती कीमत खेती की लागत में बढ़ोतरी कर रही है। लेकिन कुछ समझदार किसान बीज के इस खर्च को बचा लेते हैं। ऐसे ही एक उन्नत किसान है उम्राव मान। उम्राव मान और्गैनिक खेती करते हैं और ज्यादा तर बीज खुद ही तयार करते हैं आप भी उम्राव मान की तरह अपने बीज कैसे तयार कर सकते हैं इसकी जानकारी उम्राव मान आपको खुद देंगे लेकिन इससे पहले यदि अभी तक आपने टेकनिकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब नह करने ही पाता, क्यूंकि जादातर बीज बहुत ही महीं और बीज कम बहुत ही अगर ही बहुत ही मुश्किल हुता है तो हमें इस से बशने के लिए खुद भी बीज तयार करने चाहिए कुछ बीज अईसे हैं जो हम खुद बिलकुल आसानी से सली तैयार कर सकते हैं जिसमें कोई रामाय बड़ी नहीं है महावार्त नहीं है जैसे पालक का बीज है गाजर का बीज है और मूली का बीज है बहुत ही अच्छे तरीके से हम उगा सकते हैं प्याज का बीज है कई फार्मर कर भी रहे हैं लेकिन हमें आदत सी होगी है कि हम बाजार से जो बीज लाके बोते हैं तभी हमें संतुष्टी हो पाती है लेकिन ऐस इजांनाई जयसे गैहुण का बीज है उसमें हम आसानी से उगा सकते हैं कि और हम अपने अगले साल के लिए उसको शुरूइट रखना होता है उसका इतना ही करना तो ग Or wait । ऐसके अलावा। ध्याज कि गएचने, जैसे बीज वहे उसके करों निकाला है। जैसे ह कि पाल्यीकु फूर्ण करें कि त्यार किया है हुआ है। मैंने आपनी कि यह की आ पनायगा तक पाल्लकु suis दोन को आपने किया है। प्लक के बीज में एक सावधनी रखनी होती है कि पालक का बीज जो है, उसी शाल जो होता है वो ठोड़ा हां K são將 जर्मिनेत होता है, Ciao पुराना बीज अच्छे से जर्मिनेत होता है Piea और प्लक कोता है, लाजमा रहिता होती है कि अपिन चेयर को हमती ह एक बार थोड़ा लाकर के बोता हूं फिर में दो-तीन साल उसी से अपने फसले लेता हूं वो करेप्ट हो जाती है जैसे पॉलीनेशन मदुमक्यों से तो फिर दोबारा लाकर के फिर से हम बोलेते हैं इसके अलवा हमें इस समय का जो है मेथी का है चना का है और शर्षों का है गेहु का है उसमें हम अच्छे अच्छे पोदों को सलेक्ट करें और जो स्वस्थ पोदे हैं उन्हीं का बीज हम ले और उसका ध्यान रखने का यह है कि एक तो रोग गरिस्त नहीं हो एक उसका बालियां उस पर अच्छी आए फ़ल उसके उपर अच्छा हो और उसकी गरो के इसका घ्या का विज हम बना नहीं אז तो जिस पोदे से हम बीज बना रहे हैं हमें पर्थम जो घ्या लगती है एक दो घ्या श्रूकी होती है उनका ही हमें बीज लेना चाहिए इसके अलावा है पालक का हम कुड़ चाहिएंगे एक दो अध़नेश के Wise आए गा बाद जो ब अधरामे याएगा वह पोधा इतना बढ़ी गावी नहीं और वीज उसमें ज्यादा आएगा उसका अपने समय पर यह जाता है उस से हम अच्छी तरीके चेश पैदावार भी ले सकते उन वीज भी बना सकते हैं इसी परकार प्याज है प्याज का हम पैदावार नहीं ले सकत और जो ही उसके उपर वो आएगा फूल और उसमें थोड़ा ध्यान रखना है कि साथ में कोई दूसरा प्रजाती किसे ने बीज के लिए लगाई हुई नहीं हो एक किलोमेटर तक अगर किसे ने लगाई हुई है तो हमें अपने पोद्धू को ढख के रखना चाहिए जैसे प और हाथ से भी उसका हम प्रागन करा सकते हैं लोग कहते हैं कि हाइबर्ड से बीज नहीं होता है हाइबर्ड से बीज होता है और वह उसका जर्मीनेशन जो हम मार्केट से लेका आते हैं उससे जर्मीनेशन उसका अच्छा होता है और एक बार जो बोया हुआ बीज होता है ने कर रहा हो गता है कोईने पैदा करते रहा है उस एंसे थोड़ा समय लगता है तो उसका धीरे तो उसमें कफी भी वीज हम उगा सकते हैं ऐबड के और अच्छी पेदावार ले सकते हैं छो तो ने का पुछ E6 अनुझा थी तो फाप dol прी को पिच हो प्रोपर उसमें कोई सक्ने तो जादा ड़ानेकि जरूरी प्रोड कर झाए-ज्आ और ज्यादा मार्केट में लूटने की भीयाब सेकता नहीं है तो कफी हम खर्चे से बच सकते हैं और हमारी द्रोहर जो हमारी उन्नत किसमें हैं जो हमारी मन पसंद की किसमें हैं उनको हम सेलेक्ट करके बोज सकते हैं और उनको बीज भी बना सकते हैं दूसरे भाईजियों को किफायती और बीज की मार से भी बच सकते हैं यह बहुत ही अच्छा है आप इसको करके देखिए और मैं ऐसा कर रहा हूं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले